राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा की दूसरी लिस्ट जारी होने के बाद ही घमासान मच गया। जयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, अलवर, बूंदी और उदयपुर में कार्यकर्ता विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। राजसमंद में बीजेपी कार्यालय में तोड़फोड़ कर दी गई। चित्तौड़गढ़ में प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी के घर पर पथराव कर दिया गया। राजसमंद से दीप्ति माहेश्वरी को फिर से भाजपा का उम्मीदवार बनाने का विरोध कार्यकर्ता कर रहे हैं, सड़कों पर उतर आए। आक्रोशित कार्यकर्ताओं ने बाहरी उम्मीदवार को टिकट देने का विरोध किया है। उन्होंने स्थानीय प्रत्याशी को टिकट देने की मांग की। कार्यकर्ता कांकरोली रोड पर भाजपा कार्यालय में घुस गए और तोड़फोड़ कर दी। चुनाव सामग्री को फाड़ दिया। नाराज कार्यकर्ताओं ने भाजपा कार्यालय के बाहर डेरा डाल रखा है। कार्यकर्ताओं ने भाजपा से दावेदारी जताने वाले दिनेश बडाला की पैरवी करते हुए नाराजगी जताई है। चित्तौड़गढ़ से विधायक चंद्रभान सिंह आक्या का टिकट काटे जाने पर कार्यकर्ताओं में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी के खिलाफ लगातार विरोध जताया जा रहा है। रविवार सुबह चित्तौड़गढ़ शहर के मानपुरा चौराहे पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने प्रदेशाध्यक्ष का पुतला फूका। प्रदेशाध्यक्ष के मधुबन कॉलोनी के घर पर पत्थर फेंके गए। गुलशन गार्डन में चंद्रभान सिंह आक्या ने कहा कि पार्टी के पास दो दिन का समय है, अगर पार्टी ने टिकट नहीं दिया तब भी चुनाव लड़ूंगा। इधर कार्यकर्ताओं ने कहा कि चंद्रभान सिंह आक्या के साथ इस तरह की धोखेबाजी करना गलत है, उनका टिकट काटना गलत निर्णय है। चित्तौड़गढ़ से दो बार के विधायक चंद्रभान सिंह आक्या की जगह चित्तौड़गढ़ में पहले दो बार विधायक रह चुके नरपत सिंह राजवी को टिकट दिया गया है। आक्या ने कहा, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी ने पुरानी दुश्मनी का बदला लिया है, उन्होंने अपनी खुन्नस निकाली है। आक्या का बयान यह है कि वो एनएसयूआई में थे और मैं एबीवीपी का कार्यकर्ता था, तभी से उनके और मेरे बीच झगड़ा है। मैं जोशी को मेरे टिकट काटने का धन्यवाद देता हूं, अब जनता ही इसका फैसला करेगी। इधर प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी के घर की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। सीपी जोशी और चंद्रभान सिंह आक्या का घर एक ही कॉलोनी में है। सांगानेर से विधायक अशोक लाहोटी का टिकट कटने पर उनके समर्थकों ने बीजेपी कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। समर्थकों ने टायर जलाकर उग्र प्रदर्शन किया। समर्थकों का कहना है कि क्षेत्र में किसी भी हाल में बाहरी व्यक्ति को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सांगानेर विधानसभा सीट से भजनलाल शर्मा को टिकट दिया गया है। चौमू विधानसभा सीट से रामलाल शर्मा को टिकट देने का भाजपा के वरिष्ठ नेता डॉक्टर सरवन बराला विरोध कर रहे हैं। डॉक्टर श्रवण बराला ने निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा भी कर दी है। उदयपुर में भाजपा के ताराचंद जैन को उम्मीदवार बनाने का उदयपुर नगर निगम के डिप्टी मेयर पारस सिंघवी विरोध कर रहे हैं। वो कार्यकर्ताओं के बीच इमोशनल हो गए और कहा कि पार्टी फिर से विचार करे, नहीं तो अब आर पार की लड़ाई लड़नी होगी। पारस ने इस मौके पर असम के राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया को भी निशाने पर लिया और कहा कि वो उदयपुर की राजनीति को दूषित कर रहे हैं। पारस ने कहा कि पौने चार साल पहले मुझे उदयपुर नगर निगम में उस क्षेत्र से पार्षद का टिकट दिया गया जो मेरा कार्यक्षेत्र नहीं था। मैंने पार्टी से कहा कि वहां चुनाव जीतना मुश्किल है। कटारिया ने मुझे कहा मैं, मैं भी चुनाव हारा हूं, हार जाएंगे तो क्या फर्क पड़ेगा, पर मैं चुनाव जीत गया। मुझे कुएं में धकेलने का प्रयास किया, लेकिन जिसके भाग्य में जो लिखा हो वो कोई टाल नहीं सकता। कोटा दक्षिण से संदीप शर्मा को टिकट दिया गया है। इसके बाद बीजेपी के ही स्थानीय नेता विकास शर्मा के कार्यकर्ताओं में नाराजगी है। विकास शर्मा के समर्थकों ने तलवंडी चौराहे पर संदीप शर्मा गो बैक के नारे लगाए। अलवर शहर में बीजेपी से संजय शर्मा को टिकट दिए जाने के बाद लोगों ने होप सर्कस पर विरोध जताया। संजय शर्मा के खिलाफ नारेबाजी की।
ओम माथुर के खिलाफ भी नारे लगाए। वैश्य समाज के रूप में इन लोगों ने जिले से एक भी टिकट नहीं मिलने का विरोध जताया। अलवर शहर वैश्य समाज का प्रतिनिधित्व करते हुए यहां से टिकट की मांग कर रहा है। पहले दो बार वैश्य समाज से आने वाले बनवारी लाल सिंघल को टिकट दिया गया था। दो बार विधायक बने भी। साल 2018 में उनका टिकट काटकर संजय शर्मा को दिया गया। अब दूसरी बार भी संजय शर्मा को ही टिकट दिया गया है। इसी तरह बूंदी में बीजेपी प्रत्याशी अशोक डोगरा का विरोध हो रहा है। अशोक डोगरा लगातार बूंदी सीट से जीत रहे हैं। उनका विरोधी खेमा इस बार उनका टिकट कटाने के प्रयास में लगा था। इस बार टिकट की घोषणा होते ही विरोधी ग्रुप ने सड़क पर उतरकर नारेबाजी की और विरोध प्रदर्शन किया। शहर के चौहान गेट पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने विधायक डोगरा का पुतला फूंका और मुर्दाबाद के नारे लगाए। इस दौरान बीजेपी से बैर नहीं, अशोक डोगरा तेरी खैर नहीं जैसे नारे भी सुनाई दिए। बूंदी सीट से डोगरा को चौथी बार टिकट मिला है। तो कुल मिलाकर ऐसी बहुत सारी जगह हैं जहां पर बीजेपी के भीतर भी विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है और यही वजह होती है। आपके जहन में सवाल आता होगा कि टिकटों के वितरण में इतना समय क्यों लग रहा है, लिस्ट क्यों नहीं आ रही। ये सबसे बड़ी वजह होती है। यही डर कांग्रेस को भी है, इसलिए छोटी छोटी लिस्ट के सहारे कांग्रेस आगे बढ़ रही है और बड़े बड़े नामों को सबको दे दिया, क्योंकि ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। और पिछली बार के चुनाव ने तो ये बता दिया था कि जो बागी होते हैं वो जीत जाते हैं तो बाद में कितना बड़ा उलटफेर कर सकते हैं।